Hello guys, how are you? मेरा नाम है Fawad. First of all I would like to thank you guys for watching this video. I hope you guys are doing really well. यार इस ग्रीटिंग से मुझे याद आया कि मुझे अक्सर ये सुनने को मिलता है मेरे व्यूअर्स की तरफ से कि यार फवाद भाई हम आपके रेगुलर व्यूअर हैं, लेकिन जब भी आप वीडियो स्टार्ट करते हो तो इंग्लिश से स्टार्ट करते हो, इंग्लिश में ग्रीटिंग देते हो, लेकिन उसके बाद हिंदी में या उर्दू में शुरू हो जाते हो। क्या आपको सिर्फ इतनी सी इंग्लिश आती है? <laughs> तो मैं उनके ये कमेंट पढ़ के थोड़ा सा मुस्कुरा देता हूँ, रिप्लाई नहीं करता। क्या रिप्लाई दूँ यार, ये मुझे ऐसा लगता है कि ये मेरी नॉर्मेलिटी में आ चुका है, एक किस्म की मेरी रूटीन हो गई है। मैं तीन साल से वीडियोस बना रहा हूँ और इसी अंदाज से बना रहा हूँ, और मुझे किसी ने क्रिटिसाइज़ भी नहीं किया, ना कभी रोका या टोका कि कहा कि भाई फवाद भाई ये क्या करते हो यार, मज़ा नहीं आ रहा। पहले आपसे मैं सीरियस क्वेश्चन कर लेता हूँ इस बारे में, आप क्या समझते हो कि मुझे ये रूटीन चेंज करनी चाहिए या चलने देना चाहिए? क्योंकि पर्सनली मुझे तो कभी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और मैंने तो ज़्यादा महसूस भी नहीं किया, बस अब ये रेगुलर हो गया है मेरे साथ। एनीवेज छोड़ो इस बात को। यस, मेरी नज़र से एक वीडियो गुजरा है जो कि इस वक्त टिकटॉक पर, इंस्टाग्राम रील्स पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर वायरल हुआ हुआ है। वो वायरल ऐसा है कि ख़तरनाक किस्म का है और इतना ज़्यादा मैं मुस्कुराया, लेकिन बाद में जब मैंने cristiano ronaldo को देखा ना उसमें, तो मेरी जो खोपड़ी थी ना वो थोड़ी सी खटक गई कि भाई कोई ना कोई गड़बड़ तो है। एनीवेज पहले ये वीडियो देखिए।
Ronaldo, give me the goal.
है ना, मुझे तो भाई बड़ी हंसी आई पहली बार वीडियो देख के, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड था मुझे पता नहीं था। फिर मैंने कुछ रिसर्च किया तो पता लगा कि भाई हाला लाला मची हुई है भाई, cristiano ronaldo ने भाई बहुत ज़बरदस्त किस्म का वर्ल्ड इम्पैक्ट कर दिया है। यस, तो हुआ कुछ यूँ कि cristiano ronaldo एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हैं जो कि Euro 2020 की हो रही थी। उनके सामने coca cola की दो बोतलें रखी हुई थी और उन्होंने सरका दी अपने लेफ़्ट पे और सिर्फ पानी को उठा के इशारा किया। यस, पानी हेल्दी ड्रिंक है, लेकिन आपने इस वीडियो में थोड़ा बहुत तो नोट किया होगा कि क्या ज़बरदस्त किस्म से फ्रेम से हटाई है coca cola की बोतलें। इसको बोलते हैं एक्यूरेट प्लेयर, है कि नहीं है? उनको पता था कि भाई इतना एरिया फ्रेम में आ रहा है, coca cola की बोतलें नहीं आनी चाहिए, सरका दो। मगर इसके ऊपर बेतहाशा मीम्स बने हैं, लेकिन इसका इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा हुआ है। अनएक्सपेक्टेडली coca cola को ठीक ठाक नुकसान हुआ है। तो ये जैसे ही न्यूज़ ब्रेक हुई है ना कि within few minutes few hours के अंदर जो coca cola के शेयर प्राइस है वो ड्रॉप हो गए 56.10 डॉलर से 55.20 डॉलर तक चले गए। इसका ह्यूज इम्पैक्ट पड़ा। क्यों? क्योंकि 242 बिलियन डॉलर्स की कंपनी के एसेट्स हैं।
जो कि कम होकर 238 बिलियन डॉलर्स हो गए। यस, 4 बिलियन डॉलर्स की चपत पड़ी है सिर्फ cristiano ronaldo के एक मूव की वजह से। कमाल है ना, इतना बड़ा सेलिब्रिटी है, लोग उसको मानते हैं, मगर coca cola की तो सही बैंड बजा दी। लेकिन बात यहाँ नहीं रुकती। cristiano ronaldo का जो फुट स्टेप है फॉलो किया Paul Pogba ने, उन्होंने भी एक स्पॉन्सर ड्रिंक को अपने सामने से हटाया, लेकिन वो coca cola नहीं थी, वो एक शराब की बोतल थी। उसका मार्केट इम्पैक्ट क्या पड़ा, मेरा नहीं ख्याल कि कुछ ज़्यादा पड़ा होगा, लेकिन ये फ्रेंच फुटबॉलर हैं, बहुत ज़बरदस्त फुटबॉलर हैं, अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं Euro 2020 में। आ, तो अगर आपको मालूम है मुझे बताइए कि क्या मार्केट इम्पैक्ट पड़ा है Paul Pogba की वजह से। मुझे नहीं लगता, क्योंकि न्यूज़ में कुछ भी नहीं आया है। और इन दोनों का फुट स्टेप फॉलो कर रहे हैं Italian footballer Manuel Locatelli. Yes, उन्होंने थोड़ा सा सरकाया coca cola की बोतलों को, लेकिन इन तीनों बड़े प्लेयर्स के मूव्स की वजह से Euro 2020 के जो डायरेक्टर हैं वो थोड़े से हिल गए। फिर उन्होंने प्लेयर्स से बात बात की और कहा कि भाई ज़रा होला हाथ रखो यार, ये स्पॉन्सर्स हैं हमारे, इनकी वजह से हमारा पेट वेट पलता है भाई, दाना पानी चलता है, क्या कर रहे हो, इनके पैसों की वजह से तो तुम लोग यहाँ बैठे हुए हो। मुझे नहीं पता प्लेयर्स अब क्या मूव करेंगे, लेकिन इन तीनों के मूव्स की वजह से एक वायरल न्यूज़ बन चुकी है, हर कोई इसके बारे में बात कर रहा है। मैगज़ीन्स हो गए, डिजिटल मीडिया हो गए, ब्लॉगर्स, व्लॉगर्स, इन्फ्लुएंसर्स, फेसबुक पर, ट्विटर पर, इंस्टाग्राम पर हर कोई अपने अपने अंदाज से लगा हुआ है। और टिकटॉक पे तो अलग वावेला मचा हुआ है, इतने मीम्स बनाए हैं इसके बारे में, इतने मीम्स बनाए, आप हंस हंस के पागल हो जाओगे। एक मीम तो मैंने आपको दिखाई दिया है, तकरीबन इसी स्टाइल की कॉपी की है बहुत सारे जो मीमर्स हैं, मगर जो मेन था फर्स्ट यही था। लेकिन मैं एक और बात बताऊं कि बहुत सारे ऐसे इन्फ्लुएंसर्स और यूट्यूबर हैं पाकिस्तान की साइड से और जो मुस्लिम कम्युनिटी की साइड से, वो cristiano ronaldo के इस मूव को जोड़ रहे हैं मुस्लिम सेंटिमेंट्स के साथ। मुझे ऐसा लगता है पर्सनली नहीं जोड़ना चाहिए था, आ, मगर मैं उनके जज्बात भी समझता हूँ, क्योंकि coca cola जो है जूइश कंपनी है और cristiano ronaldo मुसलमानों के साथ बहुत ज़्यादा सिंपैथी रखते हैं, तो उन दोनों को मिला कर उन्होंने बोला कि हाँ यार ये हमारे फ़ायदे में आ रही है बात, इसको उठा लो। आ, लेकिन मुझे नहीं लगता आ, कि इस बात को आ, मुस्लिम सेंटिमेंट्स के साथ जोड़ना चाहिए या जूइश हेट के साथ जोड़ना चाहिए। ये कम्प्लीटली कम्प्लीटली एक हेल्दी ईटिंग और डाइट प्रमोट करने के लिए था। cristiano ronaldo ने पानी को ऐसे हवा में उठाया, कहा कि ये ड्रिंक करो। यस, उन्होंने बोला कि भाई coca cola भी कोई हेल्दी ड्रिंक है, अपनी फैमिली को भी बहुत स्ट्रिक्ट डाइट बताते हैं। उनकी बेटी का एक वीडियो बहुत वायरल हुआ है जिसमें उन्होंने कहा कि डैडी से no chocolate,
No, chocolate no. Papá no chocolate.
Ah, vale. Pero nadie está comiendo chocolate.
No.
Just.
water yes. तो Cristiano Ronaldo इतना बड़ा प्लेयर ऐसे तो नहीं बन गया ना, उसकी बात को लोग सुनते हैं। मगर Cristiano Ronaldo के बारे में शायद आप लोगों को मालूम हो या ना हो, 2006 में उन्होंने coca cola को इंडोर्स किया था। मगर अब 15 साल हो गए और 15 साल में Cristiano Ronaldo कहाँ से कहाँ पहुँच गया है। बेहतरीन फुटबॉलर है दुनिया का यार, और he is good human being as well. तो बहुत से लोग जो हैं वो ये भी पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं कि ये पब्लिसिटी स्टंट था इस पूरे इवेंट को पब्लिसाइज करने के लिए। हो सकता है इस तरह के इवेंट्स किए जाते हैं, और जब Cristiano Ronaldo जैसे और Paul Pogba जैसे बड़े प्लेयर्स शामिल हों, उनके एक मूव की वजह से पूरा जो मीडिया है वो हिल के रह जाता है और हर किसी को मसाला मिल जाता है। हो सकता है, मैं इस बात को मानने के लिए तैयार हूँ, हो सकता है कि पब्लिसिटी स्टंट हो, क्योंकि अभी ज़्यादातर जो मैचेस हो रहे हैं वो विदाउट क्राउड हो रहे हैं और Euro 2020 लॉन्ग ड्यू था, कोविड की वजह से नहीं हो सका on the time. I think उसकी प्रमोशन के लिए उन लोगों ने किया हो, मगर जो हमारे Euro 2020 के डायरेक्टर हैं उन्होंने बोला प्लेयर से, उनसे बात की कि भाई हल्का हाथ रखो, अपने सामने से स्पॉन्सर्स के ड्रिंक्स नहीं हटाओ। यस, नहीं हटाओ यार भाई, ये हमारा दाना पानी है, हमारा पेट भरता है इन लोगों से, इनके पैसों की वजह से आज तुम लोग यहाँ पर बैठे हुए हो। आपने देखा होगा ये जहाँ पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, आप देखो पीछे बोर्ड पे ठीक ठाक स्पॉन्सर्स के लोगोज बने हुए हैं। तो भाई स्पॉन्सर्स के बगैर तो ये सेलिब्रिटीज़, ये फुटबॉलर्स या कोई भी स्पोर्ट्स का बंदा आगे चल ही नहीं पाता। तो Euro 2020 के जो डायरेक्टर हैं वो सही बोलते हैं, थोड़ा होला हाथ रखो। आ, देखते हैं लोग इसको हर कोई अपने अपने अंदाज से ले रहा है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल था कि इसको रिलीजियस सेंटिमेंट से जोड़ना ज़रूरी था या इसको पॉलिटिकल सेंटिमेंट से जोड़ना ज़रूरी था। हाँ, एक हेल्थी हैबिट के लिए उन्होंने पब्लिक स्टंट किया, Euro 2020 की प्रमोशन भी हो गई, हेल्थी लाइफस्टाइल की प्रमोशन भी हो गई। इसको पॉजिटिव अंदाज में ही लेना चाहिए। But Cristiano Ronaldo is a darling and Paul Pogba, वाह, he is a darling too, brilliant player है। अगर आपने उसके फुटबॉल मैचेस नहीं देखे तो ज़रूर देखना, यूट्यूब पे आपको उसके मिल जाएंगे, मगर ब्रिलियंट प्लेयर है। एनीवेज, आप लोग मुझे बताइए इस पूरे मुद्दे के बारे में आपका क्या ख्याल है। आ, जो <clears throat> जो Cristiano Ronaldo ने किया या Paul Pogba ने किया, सही किया कि नहीं किया, या ये सब सब कुछ पब्लिक स्टंट है प्रमोशन के लिए Euro 2020 की? आप लोग मुझे बताइए, अपना पॉइंट ऑफ व्यू मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड फैमिली के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, स्टे सेफ, खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड बाय।